हेलो दोस्तों, स्वागत है आज आपका हमारे इस वीडियो में। इस वीडियो में हम पढ़ेंगे गढ़वाल क्षेत्र के ताल, क्योंकि आपने अभी तक देखा कि हमारा टॉपिक चल रहा था उत्तराखंड में उत्तराखंड के ताल, जिसको हमने दो पार्ट में डिवाइड किया था। तो हमारा फर्स्ट पार्ट था कुमाऊं क्षेत्र के ताल और ये हमारा सेकंड पार्ट है और सेकंड वीडियो। तो इसमें हम पढ़ेंगे गढ़वाल क्षेत्र के ताल, क्योंकि हमने उसमें कुमाऊं क्षेत्र के ताल कंप्लीट कर लिए थे और अब हम पढ़ेंगे गढ़वाल क्षेत्र के ताल। तो ठीक है, तो चलो शुरू करते हैं। गढ़वाल क्षेत्र की सर्वाधिक झीलें व तालें चमोली में स्थित है, क्योंकि जो गढ़वाल क्षेत्र है इसकी जो सबसे ज़्यादा झीलें हो गई ये सब चमोली में स्थित है। ठीक है, तो गढ़वाल क्षेत्र में पहला हमारा जो ताल है वो है सहस्त्र ताल। वो कौन सा है? सहस्त्र ताल। सहस्त्र ताल गढ़वाल क्षेत्र का सबसे बड़ा व सबसे गहरा ताल है और जो कि टिहरी गढ़वाल में स्थित है। ठीक है, टिहरी के घुरंत से लगभग 1530 मीटर की ऊंचाई पर सहस्त्र तालों का समूह है। यह गढ़वाल का सबसे बड़ा व सबसे गहरा ताल है। तो अभी हमने पहली वाली वीडियो में पढ़ा था कि कुमाऊं क्षेत्र का सबसे बड़ा ताल कौन सा था, तो वो था भीम ताल। ठीक है, जो कुमाऊं क्षेत्र का सबसे बड़ा ताल था। और गढ़वाल क्षेत्र का सबसे बड़ा ताल है सहस्त्र ताल, और ये गढ़वाल क्षेत्र का सबसे गहरा भी ताल है। इस झील के पूर्वी किनारे पर चोटी दुर्पदा कटार में से हिम गलकर जल नियंत्रित आता है। इस झील की तलहटी पर तलहटी से स्थित चट्टानों से निर्मित लाखों चौकियां स्पष्ट दिखाई पड़ती है, मानो तपस्वियों की तप स्थली हो। ठीक है, तो जो ये चोटियां हैं इनसे हिम गिलकर जो मतलब बर्फ़ होती है वो पिघल कर व गलकर जल में नियंत्रित आता है। इस झील की तलहटी में, जो इस झील की तलहटी है उसके स्लेट चट्टानों से निर्मित लाखों चोटियां स्पष्ट दिखाई पड़ती है। मतलब जो वहाँ की चौकियां हैं वो बिल्कुल वहाँ से स्पष्ट दिखाई देती है, मानो तपस्वियों की तप्त स्थली हो। ठीक है, वहाँ से ऐसा लगता है कि जैसे कोई तपस्या होती है उनकी तप्त स्थलियाँ हो। इसके बाद हमारा जो नेक्स्ट ता, ताल है वो है यम ताल। तो यम ताल, तो यह ताल भी टिहरी में स्थित है। तो जो ये यम ताल है ये टिहरी में स्थित है, जो सफ़ेद बर्फ़ से ढका रहता है। जो ये ताल है ये हमेशा ही बर्फ़ से ढका हुआ रहता है और ये पूरा वाइट नज़र आता है क्योंकि ये बर्फ़ से ढका हुआ रहता है और ये टिहरी गढ़वाल में स्थित है।
इसके बाद नेक्स्ट है हमारा महासर ताल, ठीक है। तो जो ये महासर ताल है तो ये भी ये भी टिहरी में स्थित है। सहस्त्र ताल झील से कुछ दूरी पर बालगंगा घाटी पर स्थित यह झील दो कटोरीनुमा तालों से निर्मित है। यह भाई बहनों का ताल कहते कहा कहे जाते हैं। तो जो ये महासर ताल है इसे भाई बहनों का ताल भी कहा जाता है, क्योंकि ये क्वेश्चन भी काफ़ी एग्जाम में पूछा जाता है कि भाई बहन का ताल किसे कहा जाता है, तो इसका आंसर होगा महासर ताल, ठीक है। अब नेक्स्ट है हमारा वासुकी ताल। वासुकी ताल तो ये ता ये ताल भी टिहरी गढ़वाल में स्थित है। तो अब हमारा था वासुकी ताल जो कि टिहरी गढ़वाल में स्थित था। इस ताल की एक बहुत बड़ी खासियत है कि इसके जो ताल का पानी का कलर है, तो आपने देखा कि किसी ताल का पानी का कलर ग्रीन था, किसी का ब्लू था, तो इस ताल का कलर मतलब जो इसका पानी का कलर है वो रेड है। तो ये क्वेश्चन भी बहुत ज़्यादा पूछा जाता है कि वह कौन सा ताल है जिसके पानी का कलर मतलब जो रंग है वो लाल कलर का है, तो इसका आंसर होगा वासुकी ताल, ठीक है। तो टिहरी गढ़वाल के सुंदर उत्तर पूर्वी सीमा पर केदारनाथ के पश्चिम लाल केदारनाथ के पश्चिम लाल पानी वाला यह अनूठा ताल स्थित है। इसके लाल रंग की कथा वासुकी नाग से जुड़ी है। यह नीले रंग के कमल भी कमल के लिए भी प्रसिद्ध है। तो जो ये ताल है इसकी एक खासियत तो ये है कि इसके जो कलर है पानी का वो लाल रंग का है। तो अगर इस ताल का नाम वासुकी ताल पड़ा है तो उसकी कथा जुड़ी है वासुकी नाग से जुड़ी है, ठीक है। तो वासुकी नाग से की कथा जुड़ने के हिसाब से इसका नाम वासुकी ताल पड़ा है। और दूसरी इसकी मेन खासियत ये है कि यह ताल नीले रंग के कमल के लिए प्रसिद्ध है। जो नीले रंग का कमल होता है वो यहाँ मतलब उत्पन्न होता है और नीले रंग के कमल के लिए भी ये प्रसिद्ध है। और अब हमारा नेक्स्ट ताल है, तो अब है हमारा मंसूर ताल। यह भी टिहरी गढ़वाल में स्थित है। यह टिहरी गढ़वाल की सीमा के पास खतलिंग ग्लेशियर के ठीक सामने स्थित है। तो इससे एक क्वेश्चन बनता है कि खतलिंग ग्लेशियर से कौन सी नदी का उद्गम स्थल होता है, तो खतलिंग ग्लेशियर से उद्गम स्थल होता है भिलंगना नदी का। और इसके पास भिलंगना नदी की सहायक नदी दूध गंगा नदी का उद्गम स्थल दूध गंगा हिमनद है। कुछ पर्यटकों के लिए यह राजहंस देखने को मिले हैं। मतलब यहाँ की जो मेन खासियत है, पहले तो ये देखो कि ये खतलिंग ग्लेशियर के ठीक सामने स्थित है। इसके पास से भिलंगना नदी की जो सहायक नदी है दूध गंगा नदी, दूध गंगा नदी का उद्गम स्थल है गंगा हिमनद है। कुछ पर्यटकों को यहाँ राजहंस देखने को भी मिले हैं, मतलब कभी-कभी यहाँ राजहंस दिखाई देते होंगे तो कुछ पर्यटकों ने उनको देखा होगा। इसके बाद नेक्स्ट है हमारा अप्सरा ताल, ठीक है, इसका नाम ही अप्सरा है, मतलब परियों का ताल। यह बूढ़ा केदार के टिहरी के पास स्थित है। इस झील के संबंध में यह कहा जाता है कि यह हिमालय की अप्सरा स्नान करती है। इन्हें अछरी ताल भी कहते हैं। तो जो कहा जाता है कि जो ये ताल है, यहाँ हिमालय की अप्सराएँ स्नान करने को आती है, इसे अछरी ताल भी कहा जाता है। अछरी भी शायद अप्सराओं को ही बोला जाता है। इसके बाद नेक्स्ट है रूपकुंड। अब हम गए हैं चमोली में, ठीक है, रूपकुंड ताल। तो जो ये ताल है ये चमोली ज़िले में स्थित है। चमोली ज़िले के धराली विकासखंड में वेदनी बुग्याल के निकट स्थित है। इस झील का निर्माण प्राचीन कथा के अनुसार शिव की पत्नी पार्वती ने कैलाश जाते हुए किया था। माँ पार्वती ने अपना सौंदर्य का आधा भाग रूपकुंड में छोड़ दिया था। तो जैसे ही इस मतलब ये रूपकुंड है, इसकी कथा जुड़ी है शंकर भगवान जी की पत्नी पार्वती माता से। तो जब एक बार शिव भगवान और पार्वती माता कैलाश जा रही थी तो पार्वती माता ने अपने सौंदर्य का आधा पार्ट उसमें देखा था और वो पार्ट उसी ताल में छोड़ दिया था, जिस कारण इसे रूपकुंड के नाम से जाना जाता है। जिससे यह रूपकुंड प्राकृतिक रूप से सुंदर है। यहाँ से त्रिशूली और नंद घुटकी पर्वत पहाड़ियाँ दिखती है। तो जो ये नंद घुटकी पर्वत है, यहाँ से नंदाकिनी नदी का उद्गम स्थल होता है, ठीक है। और पर एक और बात है, जो रूपकुंड है इसे कंकाली झील भी कहा जाता है, क्योंकि यहाँ बहुत सारे लोगों के कंकाल पाए जाते हैं। ऐतिहासिक दृष्टि से इसका महत्व है कि यहाँ राजा यश धवल और उनकी पत्नी वल्य 600 वर्ष पूर्व तथा इनके सेना के कंकाल आज भी प्राप्त होते हैं। इस झील को कंकाली झील भी कहा जाता है। वैसे अभी स्पष्ट नहीं हुआ है कि इस झील में किसकी कंकाल तंत्र दिखाए दिखाए जाते हैं, क्योंकि इसकी अलग अलग कहानियाँ बनी हुई है। कोई कहता है कि ऐसे राजाओं की कोई सैनिक वगैरह जा रहे थे जहाँ तूफान आने के कारण उनके कंकाल दिखाई देते हैं, लेकिन यहाँ आज भी बहुत सारे कंकाल देखने को मिलते हैं। तो अब नेक्स्ट है हमारा लोकपाल व हेमकुंड झील। तो हमारा नेक्स्ट था हेमकुंड व लोकपाल झील या हेमकुंड साहिब भी स्थित है। ये चमोली ज़िले में स्थित है। इस झील के किनारे सिखों के दसवें गुरु गुरु गोबिंद सिंह ने तपस्या की थी, ठीक है, क्योंकि यहाँ बहुत बड़ा एक गुरुद्वारा भी स्थित है। तो जो सिखों के दसवें गुरु गुरु गोबिंद ने तपस्या की थी। यह प्रसिद्ध गुरुद्वारा और लक्ष्मण जी का प्राचीन मंदिर है। गुरुद्वारा होने के साथ साथ ही यहाँ लक्ष्मण जी का प्राचीन मंदिर भी है।
इस सरोवर से अलकनंदा नदी की सहायक लक्ष्मण गंगा नदी निकलती है। जो अलकनंदा की सहायक नदी है, लक्ष्मण गंगा भी यहीं से निकलती है। यह झील सात पर्वतों से घिरी हुई है। तो जो ये झील है ये सात पर्वतों से घिरी हुई है और यहाँ लक्ष्मण जी का मंदिर भी है और गुरुद्वारा भी है और हेमकुंड नामक झील भी स्थित है। अब नेक्स्ट है हमारा सतोपंथ ताल, ठीक है। तो ये ताल भी ये ताल भी चमोली ज़िले में स्थित है। इन तीनों कोणों में ब्रह्मा, विष्णु, महेश की तपस्या की थी और पांडव उनके पास स्थित स्वर्गारोहिणी शिखर में से स्वर्ग गए थे। तो जो ये ताल है यहाँ तीनों कोणों में ब्रह्मा, विष्णु, महेश, ठीक है, तीनों ने तपस्या की थी और पांडवों के पास स्थित स्वर्गारोहिणी शिखर से स्वर्ग गए थे। इस ताल के पास सूर्यकुंड, चंद्रकुंड नामक दो ताल स्थित है। एक ताल तो है सतोपंथ ताल जिस जिसमें ब्रह्मा, विष्णु, महेश, ठीक है, महेश शिव जी को बोला जाता है, तीनों ने तपस्या की थी। यहाँ से स्थित जो पांडव थे वह स्वर्गारोहिणी में स्वर्ग गए थे, वो यहाँ से भी स्वर्ग गए थे। बट इस झील के पास ही रूपकुंड, चंद्रकुंड नामक दो ताल भी स्थित है। अब फिर हमारा नेक्स्ट है विरही ताल या फिर गोना झील। ये भी चमोली में भीमताल से आगे दहनी और स्थित है। ब्रिटिश काल में यह झील बहुत बड़ी थी, परंतु अब काफ़ी सूख गई है। मतलब पहले तो कोई भी झील और तालाब काफ़ी बड़े स्थान में थे जो कि अब काफ़ी सूख चुके हैं। तो ये भी चमोली में स्थित है। तो अब हमारा नेक्स्ट है बेनी ताल, ठीक है, बेनी ताल ये चमोली में स्थित है। ये चमोली से कर्णप्रयाग से नंदप्रयाग की ओर लगभग 30 किलोमीटर और आदि बद्री से 5 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। इस ताल की लंबाई 320 मीटर, चौड़ाई 150 मीटर और 3000 की ऊंचाई पर स्थित है। यह ताल बांज, बुरांश, चीड़, काफल की पहाड़ियों से घिरा है। इसके निकट नंदा देवी स्थित है। यहाँ से आदि बद्री पैदल जाते हैं। तो ये चमोली और नंदप्रयाग से लगभग 30 किलोमीटर और आदि बद्री से 5 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। तो जो ये 3000 की ऊंचाई पर स्थित है, यह ताल बांज, बुरा, चीड़, काफल की पहाड़ियों से घिरा है। मतलब जहाँ पे ये ताल स्थित है इसके आसपास बांज हो गया, बुरांस हो गया, चीड़, काफल के पेड़ व पहाड़ियाँ स्थित है। इसके निकट ही नंदा देवी स्थित है। यहाँ से आदि बद्री भी पैदल जाते हैं, ठीक है, मतलब पैदल जा सकते हैं। अब अब हमारा नेक्स्ट है लिंगा ताल। तो ये भी चमोली में फूलों की घाटी के मध्य स्थित लिंगा ताल है, जो कि सुंदर प्लेटों से सुसज्जित एक टापू है। <clears throat> चमोली से एक और क्वेश्चन बनता है कि फूलों की घाटी कहाँ स्थित है, तो वो चमोली में स्थित है, ठीक है। चमोली के मध्य स्थित लिंगा ताल के मध्य सुंदर प्लेटों से सुसज्जित एक टापू है। यहाँ एक टापू भी स्थित है जो रिंग लिंग के रूप में सूर्य की रोशनी से भव्य दिखाई पड़ता है। जब उसमें सूर्य की रो, रोशनी पड़ती है तो वो एक भव्य तरीके का दिखाई पड़ता है। अब नेक्स्ट है हमारा मृतका ताल। यह चमोली की फूलों की घाटी में स्थित लिंगा ताल के उत्तरी शिलाखंडों के पार एक झील में स्थित है। इसे देवियों का या मृत शक्तियों का ताल भी कहा जाता है। अब कोई भी ताल हो, हम इसके बारे में ज़्यादा डीपली नहीं जाएंगे क्योंकि गढ़वाल क्षेत्र में काफ़ी ज़्यादा ताल है और वीडियो काफ़ी ज़्यादा बड़ी हो जाएगी, इसलिए हम आपको हल्की बहुत डिटेल्स के साथ वीडियो को आगे बढ़ाते हैं, ठीक है। तो ये चमोली के फूलों की घाटी में स्थित है। इसे देवियों का या मृत शक्तियों का ताल भी कहते हैं। मतलब मेनली ये देवियों का ताल है और इसे देवियों का ताल भी कहा जाता है। अब नेक्स्ट है हमारा नरसिंहा ताल। ये चमोली में स्थित है। ये काफ़ी छोटी है, ये मतलब चमोली में स्थित है और ये काफ़ी छोटी है। अब नेक्स्ट है हमारा, अब चमोली छोड़ के हम पहुँचे हैं उत्तरकाशी में, ठीक है। नचिकेता ताल, तो ये कहाँ स्थित है? यह उत्तरकाशी में स्थित घने जंगलों के बीच स्थित है। इसके किनारे एक छोटा मंदिर है। यह कहा जाता है कि यह एक उद्दालक के पुत्र नचिकेता के नाम पर ही नचिकेता पड़ा है। यह रात्रि विश्राम हेतु चौरंगी खाल में लोक का निर्माण विभाग विश्राम गृह है। गृह मतलब घर है। तो जो ये नचिकेता ताल, इसका नाम नचिकेता इसलिए पड़ा है क्योंकि इसके किनारे एक छोटा मंदिर है, ठीक है। यह कहा जाता है कि उद्दालक के पुत्र नचिकेता के नाम से ही यह इसका नाम नचिकेता पड़ा है। यहाँ जैसे पर्यटक स्थल जाते हैं उनके लिए गृह मतलब विश्राम घर भी बना हुआ है। अब नेक्स्ट है हमारा डोडी ताल, ठीक है। ये कहाँ स्थित है? ये उत्तरकाशी ज़िले में स्थित है। ये उत्तरकाशी ज़िले में शहर से लगभग 30 किलोमीटर, गंगोत्री से 18 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। यह ताल काफ़ी आकर्षण है। ये छह कोनों वाला सुंदर मछलियों के लिए प्रसिद्ध है। इसके चारों ओर भोजपत्र देवदार के वृक्ष स्थित हैं। जो ये डोंडी ताल है ये उत्तरकाशी ज़िले में स्थित है और ये मछलियों के लिए प्रसिद्ध है। यहाँ अलग अलग प्रकार की मछलियाँ पाई जाती है और इसके साथ ही चारों ओर भोजपत्र देवदार के वृक्ष स्थित है, ठीक है। अब नेक्स्ट है हमारा केदार ताल, ठीक है, ये कहाँ स्थित है? तो ये ताल ये ताल उत्तरकाशी ज़िले में लगभग तीस किलोमीटर गंगोत्री से अठारह अठारह किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। ये ताल का अरे सॉरी, ये तो हमने पढ़ लिया था, हमारा चल रहा था नेक्स्ट केदार ताल, ठीक है, केदार ताल। यह उत्तरकाशी में गंगोत्री से 20 किलोमीटर की दूरी पर थलैया सागर, जोगिन आदि पर्वत शिखरों पर पर्वतारोहण के लिए आधार शिविर इस झील के समीप ही लगाए जाते हैं, क्योंकि यह पर्वतारोहण के लिए इस झील के समीप ही जो पर्वत है वहाँ पर्वतारोहण के कैंप लगाए जाते हैं। और नेक्स्ट हमारा सरताल उत्तरकाशी के बड़कोट से काफ़ी ऊंचाई पर स्थित है, मतलब ये भी उच्च उत्तरकाशी में स्थित है। अब है भड़ार ताल, तो ये उत्तरकाशी में स्थित है, ठीक है, इसमें कुछ ज़्यादा बताने को नहीं है। रोड़ी ताल, यह उत्तरकाशी में स्थित है, गढ़वाल की मुख्य झीलों में से एक है। फाचकड़ी ताल, इसकी मुख्य विशेषता है कि इसका जल उबलता है, तो ये भी उत्तरकाशी ज़िले में स्थित है। इस झील का जल उबलता रहता है। और नेक्स्ट है हमारा, अब हमारा नेक्स्ट है देवरिया ताल। रुद्रप्रयाग से ऊखीमठ की सारे गांव से तीन किलोमीटर चढ़ाई पर तुंगनाथ के समीप स्थित है। इसके चारों ओर बांज बुरांस के साधन वृक्षों से घिरे हैं। इस ताल में चौखंबा हिमशेखर का प्रतिबिंब मान लेता है। आपको पता है कि उत्तराखंड में मेनली बांज, बुरांस, काफल के पेड़ स्थित है और इस ताल के चारों ओर भी बांज और बुरांस के साधन वृक्ष से घिरा हुआ है। अब नेक्स्ट है हमारा बदानी ताल। रुद्रप्रयाग जिले में लस्टरघाट से लगता हुआ जखोली से लगभग 25 किलोमीटर की दूरी पर स्थित बदानी ताल, बदानी झील में प्रत्येक वर्ष मेला लगता है। तो इस झील में प्रत्येक वर्ष मेला लगता है। और आज का हमारा गढ़वाल क्षेत्र का अंतिम ताल है फेंक ताल। रुद्रप्रयाग, ये रुद्रप्रयाग में स्थित है, के बागान के पास स्थित है। इसे ताल का आकार अंडाकार है।